हम से जूरने के लिए डाउनलोड कीजिए हमारा सीजी सिक्षा एप और पाइए इंग्लिश मेडियम में नरसरी, LKG, UKG की सभी क्लासेज वो भी एनिमेटेड वीडियो के साथ साथ ही सीजी बोड हिंदी मेडियम में हिंदी, अंग्रेजी, गडी, जेव विग्यान, रशायन, बहुती की और स्पोकन इंग्लिश की सभी कक्षा हैं वो भी मात्र पास और उपै सलाना सुल्क के साथ और सभी अनात बच्चों के लिए कक्षा हैं बिलकुल मुफ्त है तो स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर आप हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं और ये अब डाउनलोड करने के लिए नीचे दिये गए लिंक को टच कीजी और हमारा ये अब डाउनलोड कीजी थैंक यू अब आप लोगो अच्छे सी क्लियर हो गया होगा आज हम प्रेजन कंटिनियस स्टार्ट करने वाले हैं सो पहले समझ लेते हैं कि प्रेजन्ट सिंपल में तो हमने क्या पढ़ा था कि जो काम हम प्रेजन्ट ली कर रहे हैं अब हम पढ़ने वाले हैं present continuous tense हमको name से पता चल रहा है कि obvious सी बात है कि वो present में क्या होगा continue होगा For example, अगर आप ये example लेंगे कि मैं आज सुबह से पढ़ रही हूँ मैं आज सुबह से पढ़ रही हूँ वो क्या है, वो काम मेरा continue है कि मैं सुबह से पढ़ रही हूँ या फिर मैं कहूँ कि मैं आज सुबह से आप लोग को पढ़ा रही हूँ ये काम मेरे लिए क्या है ये मैं present में भी कर रही हूँ और वो चीज लगातार चल भी रहा है that means present continuous tense जो present में हम वो काम continue रखते हैं means वो continue हम करते ही रहते हैं सुभे से मैं आपको पढ़ाई रही हूँ वो काम में रख्या है continuous दी लगातार चल ही रहा है तो इस type के जो sentences होते हैं वो हमारे present continuous में आते हैं स्टार्ट करते हैं हमारा ये class present progressive और present continuous present continuous tense को हम present progressive tense भी कह सकते हैं दोनों एक ही है present continuous usually defines an act that is going on at the time of speaking correct the spelling of speaking present continuous जो होता है वो actual में किस चीज को define करते हैं जब हम बोल रहें जैसे कि मैंने भी आपको बोलके बताया कि मैं आज सुबह से आप लोगों को पढ़ा रही हूं यह चीज क्या है अपकर मेरा यह काम क्या है continue presence means add और आज का काम जो लगातार चल रहाए means present continuous मैं सुबह से आपको पढ़ा रही हूं मेरा ये काम क्या है continue है तो यही होता है हमारा present continuous stance For example, देखिए आप I am teaching, you are listening I am teaching मैं आप लोगों को पढ़ा रही है बोल सकते हैं कि हिंदी में अगर हम देखें the sentence that ends with रहा हूं, रही हूं, रहे हैं कि हम आज सुबह से पढ़ रहे हैं हम आज सुबह से ये काम कर रहे हैं हम आज सुबह से सो ही रहे हैं तो जो काम continue रहता है वो आपका present continuous में आता है You are listening, आप सुन रहे हैं They are enjoying the picnic वो अपना picnic क्या कर रहे हैं? Enjoy कर रहे हैं I am watching a movie, मैं movie देख रहे हूं My parents are coming today मेरे parents आज आ रहे हैं अब सबसे पहले तो हम इसका structure देख लेते हैं ताकि अगर आप लोग के mind में थोड़ा सा भी doubt होगा तो वो भी clear हो जाए So देखते हम affirmative का आप लोगों को याद ही होगा कि present simple में भी हमने four types के sentence पढ़े थे continuous में भी मतलब सारे tenses में हम four type के sentence पढ़ेंगे So हमारा first sentence क्या था Yes हमारा affirmative तो सबसे पहले हम affirmative का ही structure देखते हैं तो affirmative में सबसे पहले होगा आपका subject और present continuous में helping verb is MR का होता है Then verb का first form होगा Then ing होगा Then rest of the sentence यहाँ फिर हम कहें हमारा sentence का object होगा Clear student हमने देखा था present simple का उसमें helping verb नहीं था तो हमने negative और interrogative के रिए do does का use किया था Clear अब देखिए आप present continuous में हम as a helping verb किसका use करते हैं Is MR का use करते हैं हमेशे एक बात याद रखेगा चाहे हम present का पढ़े, past का पढ़े या फिर future का पढ़े चाहे हम present continuous पढ़े चाहे हम present perfect continuous पढ़े continuous हमेशा ing form में ही होता है Clear So देखिए आप subject Plus is MR, plus the first form, plus ing, plus object For example देखिए He is writing a letter ठीक है अगर हम इसको देखिए He is writing a letter तो देख सकते हैं आप यहाँ पर कि यह divided है इस sentence में देखिएंगे plus plus के form में divided है वो इसलिए divided है क्योंकि हमारे according to our structure कह सकते है He क्या है आपका subject है Okay Is MR, अब आप सोच रहेंगे कि Is MR कहां use होता है तो हम आगे Is MR भी अच्छे से समझने वाले है कि Is MR कहां use होता है फिर भी मैं आप लोगों को बता देती हूं कि Is हम लोग singular के साथ में use करते हैं M जो है वो सिर्फ I के साथ use होता है I के अलावा किसी भी और word या फिर letter के साथ use नहीं होगा और जो आपका R होता है वो R plural के लिए होता है clear है तो देखे ही आपका singular है इसका use हुआ helping verb में से हमने ease का use किया then verb का first form तो इसमें right verb का first form है उसमें ing लग गया तो यह हो गया writing और ing form वाले को ही verb का fourth form कहा जाता है तो इसको आप direct verb fourth form भी लिख सकते हैं बोध are correct clear then होता है आपका rest of the sentence मतलब हमारा object ठीक है यह first form ing here it is subject helping verb is used in ease clear students तो इस तरीके से देख सकते हमारा present continuous का affirmative का structure next example देखे I am eating an apple मैं एक apple खा रही हूँ I क्या है यहाँ पर आपका subject है M मैंने भी बताया कि I के साथ see for see M का use होगा तो I के साथ आप ease का use करेंगे और I के साथ R का अब I के साथ R use होता है अब आप सोच रहे होंगे I के साथ R yes वो negative interrogative में होता है उसको हम आगे देखेंगे M helping verb का use किया then verb का first form मतलब eat यहाँ पर आपका verb का first form है then ing तो यहाँ पर यह ing उसके बाद object यह वाला part है हमारा object का clear और आपकाल आपकाल हुए मेंगे